टॉयलेट एक फ्रेम कता बॉक्स ओफिस पर जबर दस्त कमाई कर रही है। 25 करोर की लागत से बनी इस फिल्म में 5 दिनों में लगभग 83.45 करोर की कमाई कर ली है। बता दें कि टॉयलेट एक फ्रेम कता को 3000 स्क्रीज पर रिलीस किया गया था। खबरों की माने तो ये फिल्म इस साल की हाईयस क्रोसरी फिल्म बन गई है। सबसे हैरान करने वाली बात तो ये है कि इस फिल्म को रिलीस हुए अभी सिर्फ पाँच ही दिन हुए हैं। और ये फिल्म अभी से इतनी आगे निकल गई है। ट्रेडेनिलिस की माने तो ये फिल्म अभी और दिनों तक जबरस कमाई करने वाली है इस फिल्म ने शोशिल मैसिस के जरीए हर किसी को जागलुक करने की पूरी कोशिश की है हसी किसान साथ एहम मुद्धो को सभी के सामने कैसे पीश किया जाता है वो अक्षुई ने बखुवी किया है के अब देखना दिल्चस्ट होगा कि ये फिल्म आने वाली दिनों में कितनी घमाई करती है बता दे कि फिल्हाल बाहुपली 2017 की हाइस ग्रोसर फिल्मों में सबसे आगे है उसके बाद इस लिस्ट में रईस और काविल जैसे फिल्मों का नाम शामिल है बढ़ अब ये देखना वाकई दिल्चस्ट रहेगा कि आने वाली दिनों में ये फिल्म कौन से नंबर पर आती है नियूस एक्सप्रेस की रिपोर्ट